नमस्कार, filmibeat में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कृतिका। पाँच साल पहले इस गंभीर बीमारी से हो सकती थी Sushmita Sen की मौत। लंबे समय तक लड़ी सुष्मिता ने जिंदगी की लड़ाई। Bollywood एक्ट्रेस Sushmita Sen की गिनती इंडस्ट्री की सबसे फिट एक्ट्रेसेस की लिस्ट में होती है और वो सोशल मीडिया पर अक्सर वर्कआउट करते हुए अपनी तस्वीरें शेयर भी करती हैं। साथ ही साथ सुष्मिता काफी फिटनेस फ्रीक है। हाल ही में उन्होंने बताया कि साल 2014 में उनकी तबीयत काफी खराब हो गई थी, जिसके चलते उनकी मौत तक हो सकती थी। Sushmita Sen ने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान इस बात का खुलासा किया कि साल 2014 में एक बीमारी के चलते उनकी जिंदगी लगभग खत्म हो गई थी और कैसे उन्होंने इस बीमारी से लड़ाई लड़ी। सुष्मिता ने अपने इस इंटरव्यू में बताया कि साल 2014 में मैंने अपनी बंगाली फिल्म निर्बाक की शूटिंग खत्म की थी, जिसके बाद मेरी तबीयत काफी खराब हो गई थी। हम पता नहीं लगा पा रहे थे कि मुझे क्या हुआ है। मैं बेहोश हो गई थी, जिसके बाद मुझे जल्दी से अस्पताल ले जाया गया, जहां मेरे कई टेस्ट हुए। टेस्ट के बाद पता चला कि मेरी एडर्नल ग्लैंड्स ने कोलेस्ट्रॉल नाम का हार्मोन बनाना बंद कर दिया है। इतना ही नहीं, सुष्मिता अपने इस इंटरव्यू में यही नहीं रुकी। उन्होंने आगे बताया कि इस बीमारी के चलते मेरे शरीर के अंग धीरे धीरे कर खराब होते जा रहे थे। मुझे खुद को बचाने के लिए स्टेरॉयड लेने थे, जो आठ घंटे तक मुझे जिंदा रखने के लिए जरूरी थे। इसके बाद मेरे अगले दो साल ट्रॉमा से भरे रहे। लोग मुझे देखते थे, मैं पूर्व मिस यूनिवर्स हूँ और मुझे खूबसूरत दिखना जरूरी है। मेरे बाल बहुत झड़ने लगे थे। सुष्मिता ने आगे बताया कि ये वो स्टेरॉइड नहीं था जो कि वर्कआउट करने के लिए लिया जाता है, ये बिल्कुल अलग है जिससे आपका वजन बढ़ता है। इससे आपकी बोन डेंसिटी कम होने लगती है और आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। सुष्मिता ने आगे बताया कि मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी और मैं दो बच्चों की सिंगल मदर थी जिन्हें मेरी जरूरत थी। वही साल 2016 में एक बार फिर मेरी बहुत ज्यादा तबीयत खराब हुई और मुझे अबू धाबी के अस्पताल ले जाया गया। मुझे तुरंत स्टेरॉयड बंद करने के लिए कहा गया और मेरे टेस्ट हुए। डॉक्टर ने मुझसे पूछा कि क्या तुमने स्टेरॉयड लिए हैं? मैंने बताया कि मैं कुछ खाने के बाद स्टेरॉयड लूंगी। तब डॉक्टर ने मुझे कहा कि तुम्हें ये स्टेरॉयड लेना बंद करना होगा। डॉक्टर ने सुष्मिता से कहा कि 35 साल के करियर में मैंने कभी नहीं देखा कि किसी व्यक्ति के शरीर में कोर्टिसोल फिर से बनने लगे। मुझे यकीन नहीं हुआ और मैंने तीन बार टेस्ट किए। हालांकि बाद में सुष्मिता की माने तो उन्होंने स्टेरॉयड लेने बंद कर दिए। सुष्मिता अब बिल्कुल फिट है और अपनी फिटनेस को लेकर काफी अलर्ट भी है। वो काफी वर्कआउट भी करती है और अपने फैंस के साथ उसके वीडियोस और तस्वीरें अक्सर शेयर करती रहती हैं। बहरहाल अब हम भी यही सुष्मिता को कहेंगे कि आप अपना ध्यान रखा कीजिए, क्योंकि सुष्मिता आपके चाहने वालों की लिस्ट काफी लंबी है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।